एक मात्मा की पास एक सज्जन जाते थे, दो लोग जाएं, एक अच्छा हट्टा कट्टा पहलवान था, धन्ड बैठक लगाएं, रोज और स्वामी जी क्या हो रहा है प्रणाम, आव बैठो पहलवान, पर उसके पास पैसा वैसा नहीं था, साधारन आदमी था, स्रम जी भी था, और वो बैठते ही कहता, क्या बताएं गुरू जी, भगवान ने हमको गरीब बनाया, रोज करो, रोज खाओ, पैसे, चार पैसे हैं नहीं, अगर मेरे पास पैसा होता, तो आपको चिंता नहीं करने देता, आपके आस्रम की सब सेवाएं, गति विधियां, मैं चलाता, मैं देता, बिलकुल देता, और लोग भी कैसे हैं, इनके पास है, देते ही रहीं, अगर मैं मेरे पास होता, तो जरूर देता, महराज, क्या बताएं, बागे की बात है, भगवान की इच्छा, गुरू जी मुसकुरा, चल ठीक है, ठीक, बैठा रहें, वो जाता तो एक सेट जी आते, वो करोड़ पती थे, उनके पास बचता तो बहुत था, पर शरीर इतना दुरूबल था, कि खाने को पचता नहीं था, दो तरह की लोग हैं समाज में, कुछ लोगों को खाने को बचता नहीं है, और कुछ लोगों को खाना पचता नहीं है, सब विचारे, उस आस स्वामी जी, आओ, आओ, डालो यहने कुरसी डाल, बैट ले, बड़ी देर में तो उनकी सांस रुकती फिर कहते, क्या बताएं महराज, लगवान ने रोगी बनाया है, बीमा जैते डाक्टर, अगर मैं थोड़ा हटा-कटा होता, तो आपके चरन दबाता, सेवा करता, लेक स्वामी जी, फिर हसते, और वो इसलिए हसते थे, कि जिसके पास धन है, वो तंकी सिकायश कर रहा है, और यह ओर सुष्ट नहें तो पाउँ दबा देते आपके. और जिसके पास तन है, वो कहता धन होता तो कुछ सेवा कर देते, इसका मतलब करने ही नहीं चाहते यह, जिस दार मिक्ता है ये दार मिक्ता नहीं है ये डौंग है ये पाखंड है करना नहीं चाहते है एक आदमी बोला क्यों महाराज हमें लोब छोड़ देना चाहिए दान तो करना चाहिए रखा है तो करना चाहिए के नहीं मात्मा बोले हम ढूँदे, आप से पूझने आए हैं, लोग छोड़ देना चाहिए, दान करना चाहिए, यह बताओ, आप बताओ, हम आप की हमांएंगे, आप बताओ मात्मा मुले तुम हमारी तुम मानोगे हमसे पूंचने आये हो और मान लो तुम अपने मकान के बाहर तुम्हारा गाउं में मकान है मकान के बाहर छप्पर के नीचे बैठे हो और छप्पर के उपर से एक सांप निकले और साफ धराम से तुम्हारी गोद में नगे रहे तो हमसे पूँचने आओगे कि क्या करना चाहिए इसको गोद में रखें कि इसको फैंक दें अगर इमें पूँचोगे बोले क्या मतलब उसमें पूँचना क्या तो तुरन गलत हो गलत है तो बोले जब साफ तुम्हें गलत लगता है तो तो पूँचने नहीं आते अगर तुम्हें लोव गलत लगता तो पूँचने नहीं आते दान करने लगते अगर तुम्हें क्रोध गलत लगता तो पूँचने नहीं आते पूँचने ये सिद्ध कर रहा है कि तुम्हें पूरी तरह से गलत लगा नहीं है एक रेल गाड़ी में कई यात्री यात्रा कर रहे थे गर्मी भयंग कर सूफ़ पानी बेचने वाले अठनी में एक ग्लास पानी अठनी में एक ग्लास पानी अठनी में एक ग्लास पानी एक आदमी मुला चाराने में नहीं दोगे उसने कोई जवाब ही नहीं दिया चला गया लोटके आये तब तक पानी खत्म हो गया था उसने का कि तुम न देते पानी जवाब तो देते हैं उसने चाराने में मांगा था गिलास तुमाठने में गिलास तो बोला इसलिए हमने जवाब देना होची तो नहीं समझा कहा क्यों बोला जैसी तुमने कहा कि 54 में नहीं मिलेगा हम समझ गया कि तुम्हें प्यास ही नहीं लगी है जिसे प्यास लगी वो मौल भाव करेता जिसे प्यास लगी वो मौल भाव नहीं करता इसी तरह जिसे सेवा की लगन होती है वो विचार नहीं करता और विचार करने वाले तो विचारे होते हैं इन से ज़्यादा कोई विचारा होते ही नहीं है अभी हम विचार कर रहे हैं अभी हम विचार कर रहे हैं और विचार करने वाले बिचारे कई चले गए आज के करेया आज करने वाले बरतमान में जीने वाले सुखी हो जाते हैं और काल के करेया काल गाल में समाई गए